नमस्कार साथियों, प्रजातंत्र का संघर्ष आपके समक्ष जारी है। हम केवल ये कहेंगे, मोदी जी पिछले आठ सालों में अगर आप विधायकों, राज्यसभा, प्रदेश सरकारों में खरीद फरोख्त की जाँच करवा लेते, आपको तो पैसे का भी पता होगा तो बहुत रिकवरी हो जाती। खैर, मैं आपको विषय पर ले आता हूँ। इलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट ईडी और मोदी सरकार का डर। पहला सवाल, मैं चार सवाल आपके बीच में लेकर आया हूँ। आखिर मोदी सरकार को, आखिर भाजपा के निशाने पर श्री राहुल गांधी और कांग्रेस क्यों है? दूसरा सवाल, क्या जनता के मुद्दे उठाने वाली मुखर आवाज को दबाने का षड्यंत्र है ईडी की कार्यवाही? ये सवाल हैं जो शायद टेलीविजन पूछ नहीं पा रहा। तीसरा सवाल, क्या श्री राहुल गांधी मोदी सरकार द्वारा चंद धन्ना सेठों के हित साधने में रोड़ा बने हैं? चौथा सवाल, भाजपा सरकार हजारों करोड़ रुपया विज्ञापन पर खर्च कर, 40-50 मंत्री लगाकर, सारे मीडिया पर दबाव डालकर, कल पूरा दिन आपको व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर मैसेज भेज ये बताकर के ये चलाइए, ये चलाइए, ये चलाइए, केवल एक आवाज श्री राहुल गांधी पर ही इतनी हमलावर क्यों है? ये चार सवाल हैं जिन्हें जानना देश को जरूरी है। आइए इन सवालों के जवाब जानें और समझें कि क्यों मोदी सरकार कांग्रेस की एकजुटता और श्री राहुल गांधी की बुलंद आवाज से डर गई है। पहला, जब चीन ने हमारे देश की सरजमी पर कब्जा किया, हमारे जवान शहीद हुए, तो प्रधानमंत्री जी ने कहा, सर्वदलीय बैठक में कहा, न कोई घुसा है और न कोई आया है। तब विपक्ष की एकमात्र आवाज श्री राहुल गांधी ने सरकार की इस झूठ को घेरा और देश की माटी के लिए, शहीद जवानों के लिए आवाज उठाई। आज दो साल बीत जाने के बावजूद भी चीन को भारत मां की सरजमी से खदेड़ नहीं पाए, इसलिए श्री राहुल गांधी से परेशानी है। दूसरा, महँगाई से हो रही जनता की बदहाली पर श्री राहुल गांधी ने लगातार सरकार को घेरा। पेट्रोल डीजल के दामों पर, रसोई गैस पर के दामों पर, सीएनजी पीएनजी के दामों पर, बढ़ते खाने पीने की वस्तुओं के दामों पर उन्होंने लगातार देश के मध्यम वर्ग, देश के नौकरी पेशा लोग, देश के गरीब, देश के दलित, देश के पिछड़े, देश के आदिवासी की आवाज उठाई और सरकार को घेरा, जिसका जवाब सरकार के पास नहीं, इसलिए श्री राहुल गांधी से परेशानी है। तीसरा, डूबती अर्थव्यवस्था और गिरते रुपये को लेकर, एमएसएमई की बदहाली को लेकर, छिनती नौकरियों को लेकर, चौतरफा 45 साल की सबसे भयंकर बेरोजगारी को लेकर, युवाओं के गुस्से को लेकर श्री राहुल गांधी ने सवालों की झड़ी लगाकर मोदी सरकार को घेरा, इसलिए श्री राहुल गांधी से परेशानी है। चौथी बात, कोरोना में जब मोदी जी ने अपनी जिम्मेवारी से मुँह मोड़ लिया, उस समय श्री राहुल गांधी ने समय रहते न केवल सरकार को चेताया, बल्कि सरकार को देर से ही सही कार्यवाही के लिए, मदद के लिए मजबूर किया। जब सरकार कोरोना के टीके से हजारों करोड़ का मुनाफा प्राइवेट कंपनियों को कमवा रही थी, तो श्री राहुल गांधी ने सरकार को बाध्य किया कि टीकाकरण मुफ्त हो, जो करने पर वो मजबूर हुए। जब लाखों मजदूर हजारों किलोमीटर पैदल चलकर अपने घर जाने को मजबूर थे, तो सरकार को कटघरे में करने, खड़ा करने वाली आवाज का नाम श्री राहुल गांधी है, इसलिए श्री राहुल गांधी से परेशानी है। जब लाखों किसान न्याय की गुहार के लिए राजधानी दिल्ली के बाहर आठ महीने बैठे रहे, जब मोदी सरकार उन्हें आतंकवादी और नक्सलवादी बता रही थी, जब उनको अपराधी और देशद्रोही घोषित कर दिया गया था, जब उनके रास्ते में कील और कांटे बिछा दिए गए थे, जब 700 किसान कुर्बानी के लिए दिल्ली की सीमा पर मजबूर हो गए, तो ट्रैक्टर यात्रा कर किसान और खेत मजदूर की आवाज उठाकर और किसान की संसद में देश के सौ सांसद ले जाकर श्री राहुल गांधी ने किसान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर किसान की आवाज उठाई और सरकार को मजबूर किया कि वो तीनों काले कानून वापस लेने पड़े, इसलिए श्री राहुल गांधी से परेशानी है। देश में नफरत के माहौल के खिलाफ भाईचारे व अनेकता में एकता के विचार के लिए एकमात्र आवाज जिसने सरकार की आँख में आँख डालकर कहा कि धर्मांधता और, और एक विषैले बंटवारे से ये देश और नफरत से इस देश का भला नहीं हो सकता, वह श्री राहुल गांधी हैं। उनको कटघरे में खड़ा कर दिया और बाद में फिर उन्होंने खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे दो प्रवक्ताओं को निकालकर माफी मांगनी पड़ी। इसलिए श्री राहुल गांधी से परेशानी है। प्रधानमंत्री जी, कभी आप एक प्राइवेट कंपनी के नुमाइंदे बनकर राफेल का ठेका फ्रांस में दिलवाते हैं और कभी एक प्राइवेट कंपनी का नुमाइंदा बनकर श्रीलंका में प्राइवेट कंपनी को बिजली का ठेका दिलवाने की सिफारिश करते हैं। श्री राहुल गांधी ने मुट्ठी भर उद्योगपतियों के नुमाइंदे बने प्रधानमंत्री से सवाल कर उनको कटघरे में खड़ा कर दिया, इसलिए श्री राहुल गांधी से परेशानी है। दोस्तों, क्रोनोलॉजी समझिए, देशवासियों क्रोनोलॉजी समझिए। मोदी सरकार ने बौखलाकर इलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट यानी ईडी के पीछे छिपकर आपकी सत्यनिष्ठा की आवाज पर हमला बोला है। यह हमला विपक्ष की उस निर्भीक आवाज पर है जो जनता के सवालों को दृढ़ता से सरकार के समक्ष रखते हैं और सरकार से जवाबदेही मांगते हैं, जो जनता के मुद्दों को भयमुक्त तरीके से निडरता से उठाते हैं। भाजपाई सत्ता की एजेंसियों के डर से कितने ही लोगों ने समझौता कर लिया, भाजपा में माफीनामा देकर शामिल हो गए, दूध के धुले बन गए, कितनों ने घुटने टेक दिए, कितनों ने अपनी आत्मा बेच दी। लेकिन श्री राहुल गांधी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने सरकार की आँख में आँख डालकर जनता से सवाल उठाए, इसलिए उनसे परेशानी है। साथियों, दोस्तों, देशवासियों, ये हमला उसी निर्भीक आवाज पर है जो आपकी आवाज है। ये हमला जनता के मुद्दों पर है, कांग्रेस या श्री राहुल गांधी पर नहीं। ये हमला बेरोजगारों पर है, ये हमला गरीबों पर है, ये हमला मध्यम वर्ग पर है, ये हमला नौकरी पेशा लोगों पर है, ये हमला महिलाओं, युवाओं, दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों पर है। ये हमला देश के संविधान से जुड़े मुद्दों पर सवाल पूछने पर है। इसलिए हम फिर कहते हैं, हम ना डरेंगे, ना झुकेंगे, ना दबेंगे। राहुल गांधी और कांग्रेस देश के लिए लड़ेंगे। कोई प्रश्न आप पूछना चाहें तो एक एक करके आपका स्वागत है।
सर, आप कह रहे हैं कि ईडी को आप कह रहे हैं इलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट क्या आधार है आपका जो आप कह रहे हैं कि इसको इस तरीके से टूट चुका है, सरकार इस्तेमाल कर रही है?
आदरणीय मित्र, ये बताइए, हेमंता बिस्वा शर्मा जी जब कांग्रेस में थे तो लुई बर्गर केस में, शारदा घोटाले में उन्हें ईडी और सीबीआई ने बुलाया या नहीं बुलाया? उसके बाद वो कांग्रेस से दौड़कर भाजपा में शामिल हो गए। आज भाजपा के मुख्यमंत्री हैं। तो कहां गया शारदा घोटाला और कहां गया लुई बर्गर केस और कहां गए ईडी के संबंध और कहां है सीबीआई? कर्नाटक के मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री माननीय येदियुरप्पा साहब, उन पर ईडी का केस दर्ज है या नहीं दर्ज है? उनको ईडी के समन और बेटे को आए हैं या नहीं आए हैं? परंतु आठ साल बीत गए, कहां गया ईडी का केस? नारायण राणे जी जब कांग्रेस में थे तो उन पर रेड हुई, ईडी और इनकम टैक्स के मुकदमे दर्ज हुए, फिर नारायण राणे जी राणे जी बीजेपी में शामिल हो गए। अब वो पाक साफ हैं, ना ईडी का केस रहा ना सीबीआई का मुकदमा रहा। सोमेन मित्रा जी, याद करिए, सोमेन मित्रा जी कांग्रेस में भी थे और टीएमसी में भी थे, तब उन पर मुकदमा था, ईडी की पेशियां लगती थी। अब वो बीजेपी में जब शामिल हो गए तो सब कुछ खत्म हो गया। रमन सिंह जी, क्या उनके ऊपर और उनके शायद बेटे पर कोई ईडी का केस है या नहीं है? तो क्या हुआ आठ साल में उस मुकदमे का जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं? कर्नाटक में जो 40 परसेंट कमीशन खाते पकड़े गए सारे मंत्रीगण, उन पर ईडी का केस क्यों नहीं हुआ? मुकुल रॉय जी, जब तक वो एक दूसरी पार्टी में थे उन पर ईडी का केस था, फिर वो बीजेपी में चले गए, ईडी का केस ठीक हो गया। शुभेंदु अधिकारी जी, उन पर बहुत सारी कार्यवाही हुई, जैसे ही वो बीजेपी में चले गए वो सब ठीक हो गया। एक लंबी लिस्ट है सैकड़ों लोगों की, बीजेपी में भर्ती हो जाओ, दूध से धुले हो जाओ, सारे मुकदमे बंद। तो मुझे बताइए, अगर देश में जो आजादी का स्वतंत्रता संग्राम का समाचार पत्र नेशनल हेरल्ड है, उसके कर्मचारियों की तनख्वाह देना, पत्रकारों की तनख्वाह देना, उसका बिजली के बिल का भुगतान करना, उसके हाउस टैक्स का भुगतान करना, उसके बिल्डिंग चार्जेस का भुगतान करना, अगर 10 साल में 90 करोड़ रुपए देकर कांग्रेस पार्टी ने ये किया तो ये क्या अपराध है देशवासी बताएं। फिर तो हर पत्रकार दोषी है और हर अखबार और टेलीविजन का मालिक दोषी है, हर बिजली के बिल का भुगतान करने वाला दोषी है, हर हाउस टैक्स देने वाला दोषी है। 140 करोड़ देशवासियों को ईडी में बुला लीजिए।
और एक आखिरी बात और इसमें जोड़ना चाहूँगा साथियों, एक आंकड़ा बड़ा महत्वपूर्ण है। ये जो भारतीय जनता पार्टी का इलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है ना, इसके पास 5422 मुकदमे हैं। 5422 मुकदमे इन्होंने दर्ज कर रखे हैं। और कमाल यह है कि उनमें से 98% मुकदमे यानी 5310 मुकदमे मोदी जी ने दर्ज किए पिछले 8 साल में। क्या ये नहीं दर्शाता कि ईडी अब इलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट बन गया है? 5422 कुल मुकदमे हैं, 5422। Out of this 5310 cases have been registered during Modi government. That is 98%. Does it not show that ED has, no, has now become election management department? Ashish ji.
Sir दो सवाल है। पहला तो एक बार आप प्लीज बता दें आज का क्या कार्यक्रम है, क्या राहुल जी यहाँ से आके और साथ में जाएँगे या सीधे पहुँचेंगे और आप लोगों का मार्च होगा कि नहीं? दूसरा सर एक मुझे सवाल पूछना है कि IT offence को जनरली जहाँ तक मेरी नॉलेज है शेड्यूल्ड ऑफेंस में लाइबल नहीं है, यहाँ पर वो उसके तहत एफआईआर भी रजिस्टर नहीं हुई है। क्या तो क्या सर सवाल सिर्फ कुछ लीडर्स के किया जा रहा है? आपको लगता है कि मामला पीएमएलए के तहत ईडी का दखल देने का बनता है इस मामले में?
आदरणीय मित्र, आज फिर पूरी दिल्ली को छावनी में तब्दील कर दिया गया। क्यों? दिल्ली के लोगों का रास्ता क्यों रोका जा रहा है? राष्ट्रीय राजधानी में आने वाले हर व्यक्ति को क्यों रोका जा रहा है? दिल्ली के लोगों को क्यों ऐसी सुविधा दी जा रही है? दिल्ली के लोग कतारों में क्यों खड़े हैं? क्या, क्या हम, हमसे इस देश की सुरक्षा को खतरा है? क्या अगर कांग्रेस के नेता का, कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य, देश की संसद के सदस्यगण, कांग्रेस के पदाधिकारी, पूर्व केंद्रीय मंत्रीगण, कांग्रेस के साधारण कार्यकर्ता अगर पैदल चलकर 1 किलोमीटर चले जाएँगे तो दिल्ली को क्या, दिल्ली की मोदी सरकार का सिंहासन क्यों डगमगा रहा है? दिल्ली को छावनी में तब्दील कर भाजपा ने यह साबित कर दिया कि वो एक कायर सरकार है, वो एक डरपोक सरकार है। जिस प्रकार से जानलेवा हमला बोला गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संगठन महासचिव श्री के सी वेणुगोपाल पर कल, दिल्ली के प्रभारी श्री शक्ति सिंह गोहिल को, जो गुजरात से आते हैं और सांसद हैं, टारगेट बनाकर उन्हें मारा गया, टारगेट बनाकर उन्हें चोट पहुंचाई गई। देश के गृह मंत्री, पूर्व वित्त मंत्री श्री पी चिदम्बरम की पसली तोड़ दी गई, उन्हें धक्के मारकर उनका चश्मा तक जमीन पर गिरा दिया गया।
उत्तर प्रदेश में 10 साल तक विपक्ष के नेता सांसद श्री प्रमोद तिवारी को धक्के मारकर पुलिस द्वारा सड़क पर फेंका गया, पसलियाँ तोड़ दी गई। जिस प्रकार से कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को बेरहमी से पीटा गया, जिस प्रकार से दिल्ली के हर थाने में लगभग बीस हजार कांग्रेस कार्यकर्ताओं को, नेताओं को 12 घंटे तक नाजायज रोक कर रखा गया, हम सब लोगों को भी रात के सवा बारह बजे रिहा किया गया। इस देश में, इस देश में प्रजातंत्र है या मोदी जी की बेलगाम तानाशाही, इसका जवाब उन्हें देना पड़ेगा। और एक बात जान ले डरपोक कायर मोदी सरकार, हम गांधी के उत्तराधिकारी हैं, हम फिर पैदल चलकर जाएँगे। हमारा सत्याग्रह, हमारा सत्य की खोज का ये आंदोलन, हमारा उन लोगों को जो लोगों की आवाज दबाना चाहते हैं उनको बेनकाब करने का ये, ये पूरा आंदोलन ये रुकेगा नहीं, हम फिर जाएँगे। और मैं एक बात और जोड़ना चाहूँगा, I'll, I'll, I'll answer his second question, then I'll come to you. आप मुझे बताइए मोदी जी, टेलीविजन चैनल पर आपके पत्रकार मित्र कुछ जो हैं और कुछ प्रवक्ता, पत्रकार मित्र कुछ जो प्रवक्ता बन जाते हैं और कुछ प्रवक्ता चिल्ला चिल्लाकर कई बातें कहते हैं, क्या मुझे तीन सवालों का जवाब देंगे? पीएमएलए में जो मुकदमे में आपने हमें ईडी में बुलाया है, उसके लिए तो एक प्राथमिकी एफआईआर दर्ज होनी चाहिए, कहाँ है वो एफआईआर? आज तक कोई एफआईआर दर्ज नहीं, क्योंकि कोई अपराध ही नहीं। सुब्रमण्यम स्वामी की प्राइवेट कंप्लेंट है और वो प्राइवेट कंप्लेंट सुब्रमण्यम स्वामी की दरखास्त पर स्टे कर दी गई है, यानी वो कंप्लेंट भी नहीं है आज के दिन। तो, तो क्या अपराध है? ईडी के समन देने के लिए ये कानूनी जरूरत है कि एक एफआईआर दर्ज होनी चाहिए किसी थाने में। बताइए कौन से थाने में एफआईआर दर्ज है? किसी थाने में कोई एफआईआर दर्ज नहीं। प्राइवेट कंप्लेंट पे पर भी स्टे लगवा दिया है। तो, तो फिर आप ईडी के समन इशू कैसे कर सकते हैं? यह अपने आप में गैर कानूनी है। और आप कहते हैं कि कांग्रेस ने 90 करोड़ रुपया क्यों दे दिया? हमने दिया, हम मानते हैं, डंके की चोट पर मानते हैं, पर अगर कोई इनकम टैक्स की अवहेलना हो और पार्टी को तो इनकम टैक्स देना ही नहीं, तो उससे एफआईआर नहीं मान सकते आप।
तो अपने आप में ये पूरी कार्रवाई गैरकानूनी है, असंवैधानिक है, पूर्वाग्रह से ग्रस्त है, राजनीतिक प्रतिशोध की आग में धधकते हुए प्रधानमंत्री जी की कार्रवाई है। इसका कोई जवाब आपके पास हो तो देशवासियों को अवश्य बताइएगा, क्योंकि बगैर एफआईआर के ईडी ना किसी को बुला सकता, ना मुकदमा दर्ज कर सकता, ना ईसीआईआर दर्ज कर सकता। ये इस देश का कानून है। पर कोई बात नहीं, हम हर सवाल का जवाब देंगे, हम हर सवाल का सामना करेंगे, क्योंकि सत्य को अब ना परेशान किया जा सकता, न पराजित।
Uh, sir, how do you see the TMC's reaction? Uh, they're saying Congress is crying foul now, but they did not support when uh, Abhishek Banerjee was calling for questioning. Uh, this also goes to show, is there unity or no unity uh, in the opposition?
I haven't seen their reaction, so I will not like to comment upon it. And I will like to concentrate on the facts in hand.
Sir, एक प्रश्न मेरा है, अ, जैसा कि आप बता रहे हैं ये केस बोगस है, तो सवाल जवाब कल जो है वो भी निरंतर करेंगे।
देखिए, क्योंकि एक कार्रवाई है जो ईडी के समक्ष है, उस पर मैं टिप्पणी नहीं करूँगा, पर एक सवाल आपने बड़ा सार्थक पूछा। मुझे ये बताइए, कोई व्यक्ति आपसे सवाल अंदर पूछ रहा है, बाहर टेलीविजन चैनल पर कैसे चलाए जा रहे हैं? आप सबके टेलीविजन के मालिकों के व्हाट्सएप चेक करवाइए, उनको बाकायदा लिखकर आ रहा था, आप ये चलाइए, आप ये सवाल पूछिए, आप ये सवाल पूछिए। अगर प्रक्रिया न्यायिक है तो उस न्यायिक प्रक्रिया में पूछे जाने वाले सवाल आप लोगों के पास कैसे आ रहे थे? अब ये सवाल पूछा गया, अब ये खाया, अब कुर्सी पर इस तरह से बैठे, अब कुर्सी पर इस तरह से बैठे, अब कुर्सी सीधी की, अब खाना खाया, अब पानी पिया। अरे मोदी जी क्यों इतना डरते हो भैया? आप कैमरा ही लगवा दो ना ले जाकर एजेंसीज का और टेलीविजन चैनल का। राहुल गांधी जी उन कैमरों के सामने जवाब देंगे आपके हर सवाल का, ईडी का। हमें कोई डर नहीं लगता। परंतु चोर दरवाजे से टेलीविजन चैनलों को सवाल भेजकर कुछ भी उल जलूल आप चलवा रहे हैं। नहीं तो मुझे बताइए ना, आपको कौन बता रहा है? आप सबके व्हाट्सएप चेक करवाइए एडिटर्स के। बाकायदा प्रधानमंत्री जी के कार्यालय से एक स्पेशल ग्रुप है, वहाँ से लिखकर आता है, अब ये चलाइए, अब ये सवाल पूछा गया, अब ये पूछा गया, अब ये खबर चलाइए। क्या इस देश का मीडिया को इतना पंगु और दबाव डालकर इतना बना लिया गया है? मुझे मालूम है कि पाँच तो टेलीविजन चैनल पर ईडी के मुकदमे दर्ज कर रखे हैं।
पाँच अलग अलग और कई मालिकों पर उनके ईडी के मुकदमे दर्ज कर रखे हैं। कई मालिकों को नोटिस दे रखा है ईडी का, आप सब जानते हैं। तो ईडी टेलीविजन के अखबार के मालिक को ईडी का नोटिस दो, फिर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से कुछ भी चलवाओ। मुझे लगता है ये देश के प्रजातंत्र के लिए घातक है और आज मैं इस मंच से चुनौती देता हूँ प्रधानमंत्री जी को, आप सारे टेलीविजन कैमरा ईडी के उस दफ्तर के इंटेरोगेशन रूम में लगा दीजिए, राहुल गांधी हर सवाल का जवाब देंगे।
सर मेरा सवाल ये है कि इसी मसले पर आप लोग कोर्ट भी गए थे, कोर्ट ने बुलाया था 2015 में सोनिया गांधी राहुल गांधी दोनों को। बीजेपी बार बार आरोप लगाती है कि आप लोग बेल पर बाहर है, राहुल गांधी और सोनिया गांधी पचास पचास हजार के मुचलके पर बाहर हैं, इसका क्या जवाब है?
मेरे दोस्त, काश आप वो सुब्रमण्यम स्वामी जी ने जो शिकायत की थी, प्राइवेट कंप्लेंट थी, एफआईआर नहीं थी, और वो प्राइवेट कंप्लेंट उन्होंने खुद हाई कोर्ट में दावा कर स्टे करा रखी है। तो जो जी स्टे पड़ी है वो तो अब कंप्लेंट रही नहीं। तो अब बीजेपी की बचकाना हरकतों और बातों का मतलब क्या है?
Uh, sir, the other,
और मैं एक और, मैं ma'am I come back to you, no problem. और दिसंबर 7 2015 का ऑर्डर जरूर पढ़ लें हाई कोर्ट का। उन्होंने ये कहा है कि इस कंप्लेंट में कोई सच नहीं, ये सारे तथ्यों का निर्णय चार्जशीट की स्टेज पर होगा। आज तक चार्जेस नहीं फ्रेम हुए हैं। मैं पढ़ देता हूँ। Without casting any reflection on merits of this case and while leaving the larger question raised in these petitions open, open to be considered at the charge stage, these petitions and the pending applications are dismissed. और मैं उससे पहले भी, अ, जो उन्होंने कहा, अ, साफ तौर से ये उन्होंने कहा कि ये सारे जो तथ्य हैं इनको केवल और केवल चार स्टेज पर देखा जाएगा। और जब अब कंप्लेंट ही स्टे पड़ी है तो उसके मायने क्या रहे, आप मुझे बताइए। अब तो ना कोई शिकायत है, ना कोई एफआईआर है, ना कोई प्राइवेट कंप्लेंट है आज के दिन, तो फिर ईडी कहाँ से आ गया?
sir, the question is why are you not
Can I take one question with everybody and I come back to you?
Sandeep ji, आज के डेट में जैसा आप कह रहे हैं कोई एफआईआर नहीं, कोई कंप्लेंट नहीं, उसके बावजूद ईडी लगातार पूछताछ कर रही है, तो क्या इस मसले पर न्यायालय जाने के लिए पहले या अब कोई पार्टी विचार कर रही है? क्योंकि ये
क्यों जाएँ हम आदरणीय मित्र? क्या अखबार के कर्मचारियों और पत्रकारों की तनख्वाह देना इस देश में अपराध है? तो न्यूज 18 में सबसे पहले आपको जेल में बंद करना चाहिए और आपके मालिक को और आपके एडिटर को। मैं आज ये बहुत चुनौती देकर कहता हूँ।
आप सबके चैनल्स के मालिकों को जेल में बंद कर देना चाहिए अगर मोदी जी की यार्डस्टिक की है तो, और आप सबको भी, तो मोदी जी का काम भी आसान हो जाएगा, फिर अपना ही एक टेलीविजन चैनल चला लेंगे। क्या इस देश में बिजली का बिल देना अपराध है? क्या इस देश में हाउस टैक्स देना अपराध है? क्या इस देश में सरकार की देय राशि देना अपराध है? मैं कल से ये कह रहा हूँ और मैं आपसे भी अनुरोध करूँगा, बड़ा हाथ जोड़ के विनम्रता से करूँगा, ये बार-बार जो कह रहे हैं, ये 90 करोड़ का ब्रेकअप मैं आपको दे रहा हूँ, प्लीज दिखाइए। सत्तासठ करोड़ रुपया पत्रकारों और कर्मचारियों की तनख्वाह का है नेशनल हेराल्ड अखबार के। बताइए किसी और चीज में इस्तेमाल हुआ है तो बताइए, किसी कांग्रेस के आदमी ने एक रुपया उसमें से लिया है तो। और जो बाकी कितना बचा 90 करोड़ में से सतासठ करोड़ घटाएँ तो हम्म? तेईस करोड़, क्योंकि मैं हरियाणा से हूँ, थोड़ा हिसाब कमजोर है। तेईस करोड़ जो बचा वो पैसा कहाँ इस्तेमाल हुआ? बिजली का बिल देने में, वर्षों से जो लीज मनी पेंडिंग थी सरकार को देनी थी, सरकार के खजाने में जमा करवाने में, सरकार के खजाने में हाउस टैक्स जमा करवाने में, और बिल्डिंग जो है उसे चालू करने में जहाँ से अखबार छपता है। तो हर वो आदमी जो बिजली का बिल देता है, हाउस टैक्स देता है, लीज मनी देता है, पत्रकारों की तनख्वाह देता है, वो सब दोषी हैं। ये 90 करोड़ कहाँ गया फिर? इस 90 करोड़ में से क्या 9 पैसा भी कांग्रेस के किसी साथी ने लिया? नहीं। तो अपराध क्या है? इस सवाल का जवाब कोई नहीं देता। क्या अपराध है? Ma'am,
Uh, sir, दो सवाल हैं। Uh, एक तो वो जो supplementary,
I'll come to you. Just since I asked, I'll just come to you.
Sir दो सवाल हैं। एक तो ये सप्लीमेंट्री है uh, कि बीजेपी भी ये बोल रही है कि अगर आपने ऐसा कुछ किया नहीं है तो आप ये स्ट्रीट फाइट करने की जगह आप कोर्ट में क्यों नहीं जाते हैं, जो आप बोल रहे हैं कि नहीं जा रहे। दूसरी ओर आज भी क्या सत्याग्रह होगा, आज भी क्या पैदल मार्च होगा?
जी बिल्कुल, सत्याग्रह भी होगा और पैदल मार्च भी होगा, पर जब जब मोदी डरते हैं पुलिस को आगे करते हैं। आपको भी कितनी ऐसी सुविधा हुई, हमें भी एक एक किलोमीटर पैदल चलकर आना पड़ा। उन्होंने तो गुजरात भवन को भी पुलिस की छावनी में तब्दील कर दिया है, जो बापू का घर है। तो इसलिए मैं आपसे पूछता हूँ, क्यों पैदल चलकर जाना इस देश में अपराध कैसे है?
किसी दफ्तर तक शांतिप्रिय तरीके से विरोध दर्ज करवाना अपराध कैसे है? 12-12 घंटे आप 20,000 कार्यकर्ताओं को जेल में कैसे बंद कर सकते हैं? आप इस देश के पूर्व गृह मंत्री, इस देश के पूर्व वित्त मंत्री, इस देश के सांसदों की पसलियाँ पुलिस से कैसे तुड़वा सकते हैं? आप लाठियाँ क्यों बरसवा रहे हैं? आप डरते क्यों हैं? Why are you scared, Mr. Modi? That's the simple question.
Sir
Can I go to him and I'll come back to you?
Sir कल जिस तरीके से ईडी ने पूछताछ राहुल गांधी से करीब दस घंटे तक की थी, तमाम तरीके की बातें सामने आ रही हैं कि राहुल गांधी कई सवालों का जवाब नहीं दे पाए, कई जगह सूत्रों से लगातार ये चल रहा है। क्या कांग्रेस इस खबर का खंडन करती है और आपका क्या स्टेटमेंट है इस पूरे सूत्रों को लेकर?
आदरणीय मित्र, मुझे लगता है मैंने अभी इसका जवाब दिया, पर मैं फिर दोहराता हूँ। ये एक, एक न्यायिक प्रक्रिया है और हम कभी न्यायिक प्रक्रिया पर टिप्पणी नहीं करते, पर मैं ये पूछूँगा, अगर ये न्यायिक प्रक्रिया है तो आपको व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर व्हाट्सएप के माध्यम से मोदी सरकार इतनी भयभीत क्यों है? हम तो सवालों से भयभीत है नहीं। मैं आज न्यूज़ नेशन के माध्यम से कहता हूँ मोदी जी को कि आप ये सारे कैमरा जो हैं उस कमरे में लगवा दीजिए जहाँ राहुल गांधी जी से सवाल पूछे जा रहे हैं। हम उनके सामने देंगे ना जवाब, हमें कोई एतराज नहीं।
सर
पर आप चोर दरवाजे से किसी किसी को कोई उल जलूल सवाल भेज देते हैं, किसी को कुछ भेज देते हैं, किसी को बोलते हैं अच्छा अब ये पूरा कमरा बनाओ, तो कई टेलीविजन कैमरों ने कमरा बनाया। ये कुर्सी जो है 90 डिग्री के एंगल पर रखी है, ये 75 डिग्री पर सवाल पूछा गया। पानी के दो ग्लास हैं, एक आधा भरा है, एक पूरा फुल है, और उसके बाद तीन सवाल पूछने के बाद उन्होंने दो घूंट पानी की पी, उसमें से एक आधी घूंट जो है उन्होंने पीकर पानी का ग्लास नीचे रख दिया। इस तरह की बचकाना और बेवकूफाना हरकतें क्यों कर रहे हैं? सीधे सीधे टेलीविजन का कैमरा लगाओ ना। I challenge you Mister Modi, put permit every television camera to be in the interrogation room of Shri Rahul Gandhi. Will answer questions in front of the camera, but this is a judicial process, so we are that's why not commenting upon it.
Sir sir विपक्ष ने कल ये भी आरोप लगाया कि जिस तरीके से कांग्रेस के तमाम मुख्यमंत्री दिल्ली में रहे, सांसद दिल्ली में रहे, पदाधिकारी दिल्ली में रहे, तो ये सब चीजें करने की जरूरत क्या थी? अकेले राहुल गांधी ईडी दफ्तर जाते और सवालों के जवाब देते, ऐसा आरोप लगाया गया।
बीजेपी के 50-50 मंत्री क्यों हमलावर हैं? उनके पेट में क्यों दर्द हुआ हुआ है? वो अपना काम क्यों नहीं करते? वो इतना समय, आप मुझे बताइए, आपने 20,000 लोग अरेस्ट किए, 20,000, पूरे देश के अंदर आपने लगभग 5 लाख लोगों ने गिरफ्तारियाँ दी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने।
आपने उन सबको जेल में 12 घंटे तक रखा। आपने बीस हजार के करीब पुलिस वाले आज भी लगा रखे हैं, सौ से ज्यादा आपने बैरियर लगा रखे हैं। क्यों? क्यों सरकार का पैसा खराब कर रहे हैं? अपना काम करो भैया। हम तो सिर्फ पैदल चलकर एक कार्यालय के बाहर शांति प्रिय गांधीवादी तरीके से धरने पर बैठना चाहते हैं। पचास मंत्री अपने महकमे छोड़कर, अपना काम छोड़कर राहुल गांधी जी और कांग्रेस को गालियाँ देने पर लगे हैं। क्यों? आप देश का समय बर्बाद क्यों कर रहे हैं? You are the one who is accountable and responsible for this nonsense and farce because you are a coward, that's why.
Sir, आज राहुल गांधी जी का क्या प्रोग्राम रहने वाला है सर?
जी, वो बिल्कुल हर सवाल का जवाब देंगे। Ashish ji, last question.
Last question sir, पहले तो एक कंफ्यूजन प्लीज फिर से दूर कर दें, क्या राहुल जी यहाँ आकर के जाएँगे या सीधे आएँगे? और दूसरा सर एक सवाल है मेरा, अभी अभी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने एक ट्वीट किया है कि प्राइम मिनिस्टर ने ह्यूमन रिसोर्स सारा उसको रिव्यू किया है और ये इंस्ट्रक्शन दिया है कि 10 लाख पदों को मिशन मोड पे अगले डेढ़ साल में भरा जाए।
आदरणीय मित्र, इसे बोलते हैं नौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। इस देश में पचास साल की सबसे भयंकर बेरोजगारी है। पचहत्तर साल में सबसे निचले पायदान पर रुपया गिरकर अब अठहत्तर रुपया अट्ठाईस पैसे टू ए डॉलर हो गया है। इस देश में अट्ठाईस लाख सरकारी नौकरियाँ खाली पड़ी हैं। इस देश में प्रजातंत्र और संविधान को बुलडोजर के नीचे रौंद दिया गया है। अब ट्विटर ट्विटर खेलकर प्रधानमंत्री कितनी देर तक हम सबको भटकाएँगे? धन्यवाद।